मैं हूँ यस्पी पांडे आप देख रहें सच 24 इंडिया अफ समाचार अजुद्ध्या से सहारा इंडिया परिवार रीजन आफिस अजुद्ध्या से जुड़े काज करताओं ने सनिवार को अस्थाने सांसत लल्लीव सिंग को एक ग्यापन देकर साहारा से भी मामले में हस् च्छेप की मांकी है सांसत के आवास पर बड़ी संख्या में जुटे काज करताओं ने ग्यापन में कहा है कि सहारा से भी विवाद पिछले लगभग दस वरसों से चल रहा है और उसकी वज़ा से ना केवल सहारा के करोणों निवेशकों को उनकी बचत का पैसा फसा है अप ने अच्छे भविस के लिए छोटी छोटी बचत की थी ताकि वो पैसा उनके बच्चों की सिच्छा साधी विवाद के कामा सके और बुरे वक्त में उनका सहारा बन सके लेकिन सहारा से भी विवाद की वज़ा से करोणों निवेशकों के सपने तूट गए किसी के बच्च लल्लू सिंग के आवास पर जुटे सहारा इंडिया के भारी संख्या में अभी करता हूँ वा करमचारियों तदाधिकारियों ने सरकार से सहारा सेवी विवाद से में हस्तच्चेप करते हुए सेवी के पास जमारुपे को सहारा इंडिया को वापस दिलाने की मांग की है ताक पहले तो आप सभी लोगों का बहुत वह धन्दवाद की आप लोगोंने आज सहयोग दिया है और आज हम सानसद महफध्ट के पास आये हैं हम लोग सहारा से विू बिबाद के संबन्द में अपनी जो जान अपनी जो संस्था से और सहारा से बिबाद चल रहा है उसके ग्यापन के लिए हम लोग सांसत महोदे के पास आए गी हैं हम लोगों ने जो हमारी संस्था में 12 लाख हमारे कारिकरता करते बहुगी कारिकरता है और लगवग 10 करोन हमारे जो सम्मानी जमा करता है निवेश करता गण है आज इन लोगों की रोजी रोटी औ है निवेज धन है उस पर ग्रहन लग गया है चुकि सहारा से भी विबाद में हमारी संस्था का 25,000 करोड उपए जमा है अगर वह 25,000 करोड उपए सरकार के माध्यम से कोड के माध्यम से अगर हमारा ही पैसा सहारा इंडिया का पैसा है वो अगर हम लोगों को वापस मिल जाता है तो हम लोग का जीवन है यह 45 वरसों का जो सफर है फिर हम लोग बहुत आगे अपने आपको बढ़ा ले जाएंगे पूरे हिंदुस्तान में जमा करताओं का विश्वास जो जमा हुआ है जो हम लोगों का धन सारा इंडिया में जमा हुआ है फिर पुना उन लोगों का व जो जी रोटी है जो उनका चुला जो करें सांसच जी को दिया गया सांसच जी ने कहा कि यह मुद्दा हम लोग बिल्कुल रूप से अपने संसद में उठाएंगे लोग सभा में उठाएंगे और अपने छेत्र की जनता का और अपने छेत्र की समस्या को लोग सभा में उठ करके और आप लोगों के साहरा से विवाद को हम लोग समाप कर वाएंगे